नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रो सुभाष शर्मा आज आपका lal kitab के ट्यूटोरियल में फिर से स्वागत करता हूं। आज हम बात करने वाले हैं गुरु और बुध के बारे में कि गुरु और बुध का जब योग होता है तब क्या कंडीशनें जो है हमारी लाइफ में पैदा होती हैं और गुरु और बुध की क्या इम्पोर्टेंस है। सबसे पहले इसको समझना बहुत ज़रूरी है क्योंकि दोनों का मिला जुला असर ही है हमारी लाइफ में। बहुत सी चीज़ों को ये संभालता है, बहुत सी चीज़ों में गुरु और बुध का असर जो है मिला हुआ है। पर इसके साथ साथ कई चीज़ें ऐसी हैं जो गुरु और बुध के इकट्ठा होने पर जो है लाइफ में कहीं ना कहीं जो है इनसे संबंधित इश्यूज हमारी लाइफ में क्रिएट करती हैं। तो सबसे पहले हमें गुरु और बुध की महत्वता को समझना होगा कि गुरु और बुध अगर आपस में एक साथ हैं तो इनका क्या असर होता है। चलिए समझते हैं। देखिए, अगर गुरु को हम देखें तो गुरु जो है हवा है, ऐसी हवा जिसमें सांस ली जाती है। और अगर बुध की बात करें तो बुध जो है खालीपन है और ढांचा ही कहलाया जाता है। यानी कि अगर हम गोलाई की बात करें, आकाश की बात करें, तो वो जो ढांचा है जिसे हम गोलाई हम समझते हैं वो जो है वो बुध है। अगर हम हवा की बात करें जिसमें सांस ली जाती है तो वो बृहस्पति है। बृहस्पति और बुध, यानी कि अगर खाली ढांचा है तो वो बुध कहलाएगा। अगर उस ढांचे में हवा है जिसे सांस लेने की हवा कहते हैं तो वो बृहस्पति की हवा कहलाएगी। इसको दूसरे तरीके से हम समझते हैं कि मान लीजिए एक अंडा जो होता है, अंडे में जब जब वो टूटता है, जब उसमें हवा जाती है, यानी कि बृहस्पति जब जाता है, अंडा जो है वो बुध है, उसकी गोलाई जो है बुध है, उसके अंदर जो पल रहा जीव होता है उसको सांस की जरूरत होती है और वो सांस होती है बृहस्पति। जब अंडा टूटता है तभी उसके अंदर हवा जाती है और वही सांस लेने लोग उस जीव को जो है पनपने में मदद करती है। तो इसी के साथ समझिए कि बृहस्पति जो है कितना इम्पोर्टेंस रखता है बुध के साथ, यानी कि दोनों की आपसी जरूरत है इन दोनों को। यानी कि बुध के अगर ढांचा है तो सांस जो है वो बृहस्पति की है। पर इसके साथ साथ बृहस्पति ने हमेशा जो है बुध को अपना साथ दिया, बुध को हमेशा जगह दी, एक इम्पोर्टेंस दी, पर बुध ने हमेशा जो है बृहस्पति के साथ दुश्मनी ही की। अब इसके साथ साथ एक चीज़ और समझिए कि मान लीजिए एक फसल खड़ी हुई है, फसल जो है हरी फसल जो कि बुध का रूप है, हरी फसल खड़ी हुई है, वो जब तक नहीं पकेगी, जब तक बृहस्पति की हवा उस पर नहीं लगेगी। एक समय आता है बृहस्पति की हवा जो हो, सांस लेने योग्य हवा जिसे हम कहते हैं वो बृहस्पति है। जब तक उस फसल पर हवा नहीं लगेगी तब तक वो पीली नहीं होगी। पीली का मतलब पक जाना और पीला रंग बृहस्पति का होता है। जब वो फसल पकेगी तभी वो खाने योग्य होगी। यानी कि बुध ने बृहस्पति के साथ जरूर दुश्मनी की, पर बृहस्पति ने कभी भी बुध के साथ दुश्मनी नहीं की है, क्योंकि वो देवगुरु हैं और हमेशा जो है सांस लेने योग्य, यानी कि इस धरातल पे जो है हम लोगों का जो है भला करने के लिए हमेशा ही तत्पर रहते हैं। यानी कि उनका जो है बृहस्पति का एक ही मकसद है, भला करना। पर कुछ लोग या फिर जैसे हम बृहस्पति को देखें तो बृहस्पति के साथ जो दुश्मनी करता है वो बुध करता है। अब इसके साथ साथ एक चीज़ और समझिए कि जो राख होती है वो राख होती है बुध की। सिंपली राख आप देख समझ लीजिए कि आपने कोई चीज़ जलाई, आपने हवन वगैरह भी किया या कुछ भी किया, जो राख बचती है, राख की कोई वैल्यू नहीं होती है, या तो वो जल प्रवाह कर दी जाती है या घर की राख भी होती है या चूल्हे की राख भी होती है तो वो फेंक दी जाती है। पर उस राख की वैल्यू तब बन जाती है जब वो किसी साधु संत द्वारा या फिर किसी महान जो है देवीय कृपा वाले व्यक्ति के द्वारा दी जाती है। अब राख हुई बुध और जो साधु संत हुआ वो बृहस्पति, यानी कि जब वही राख किसी बृहस्पति के संपर्क में आके और आपके पास आती है तो वो कल्याण का काम करती है, चमत्कारी उपायों का काम करती है, यानी कि आपके दुख दर्द दूर करने की कोशिश वो राख करती है। तो वो राख की देखिए बृहस्पति ने वैल्यू बनाई और बृहस्पति जो आपके लिए कल्याणकारी चीज सिद्ध हो सकती थी वो राख, वो राख आपको मिली। यानी कि सिंपली अगर हम देखें राख की तो कोई वैल्यू नहीं थी, पर उसकी वैल्यू जो बनाई वो बृहस्पति ने बनाई। जब वो राख किसी साधु संत द्वारा आपको मिली तब वो चमका चमत्कारी जो है उपयोग के काम आई, आपके दुख दर्द और जो है कष्टों को निवारण करने के काम आई। अब हम धर्म स्थान की बात कर लेते हैं, मंदिर वगैरह की बात कर लेते हैं। मंदिर धर्म स्थान जो है बृहस्पति से देखे जाते हैं, बृहस्पति इनके कारक होते हैं। अब मंदिर में आप देखेंगे तो मंदिर में ऊपर जो होता है गुंबद होता है, यानी कि बृहस्पति ने बुध को स्थान दिया अपने गुंबद के रूप में। जो गुंबद ऊपर मंदिर के ऊपर आपको दिखाई देता है वो गुंबद जो होता है हाफ जो हम कहते हैं अर्ध गोलाकार आकार में होता है, तो उसकी जो खालीपन होता है वो बुध का आकार होता है। और बुध के आकार को यानी कि बृहस्पति ने अपने शीर्ष पर जो है बुध को जगह दी, बुध को महत्वता दी ताकि बुध की एक वैल्यू हो सके। दोनों का आपस में संबंध रहता है, इसलिए बुध के साथ बृहस्पति का हमेशा जो है मेल रहा है। अब इसके साथ साथ एक चीज और समझिए कि मंदिर में जो घंटियां वगैरह यूज होती हैं, मंदिर में शंख वगैरह यूज होते हैं, ये सब बुध के कारक हैं। यानी कि अगर मंदिर नहीं तो बुध नहीं, यानी कि बुध मंदिर नहीं तो घंटियां नहीं, शंख नहीं। तो इसीलिए जब भी मंदिर जहाँ पर भी होता है वहाँ पर घंटियाँ होती हैं, शंख होते हैं, साज सामान के ढोलक वगैरह, हारमोनियम वगैरह, ये सब चीज़ें होती हैं, ये बुध के समान होते हैं। और बुध को एक वैल्यू, एक इम्पोर्टेंस जो दी वो सिर्फ बृहस्पति ने दी। अब एक चीज़ और समझिए कि जो सोने के मोती होते हैं, सोना यानी कि बृहस्पति, मोती की गोलाई यानी कि बुध।
जो सोने के मोती हैं उनकी वैल्यू जो है बृहस्पति ने बुध को वैल्यू दी, यानी कि एक आकार जो मिला वो आकार मिला बृहस्पति यानी कि सोने की वजह से। तो इसकी जो वैल्यू हुई सोने की, जो बृहस्पति की, जब वो किसी के गले में जाते हैं तो उसकी वैल्यू बढ़ जाती है, यानी कि सोने यानी कि बृहस्पति ने जो वैल्यू बनाई वो बुध की बनाई, बुध की गोलाई जो मोती, सोने के मोती जो लोग आम तौर पे गले में पहनते हैं, उनकी वैल्यू तभी बृहस्पति की वजह से बन पाई। अगर मान लीजिए, देखिए कईयों का रूप जो होता है काफ़ी कुरूप होता है, काफ़ी रूप में उनकी सौंदर्यता में जो है काफ़ी धब्बे, दाग धब्बे होते हैं। अगर हम किसी लड़की की बात करें तो बुध की बात करें तो उनके चेहरे की बनावट या फिर चेहरे का जो है रंग रूप जो होता है ऐसा होता है कि देखने को कई बारी मन नहीं करता या वो कुरूप होते हैं, पर उनकी भी शोभा बढ़ाने के लिए बृहस्पति ने देखिए कैसे जो है उनकी शोभा बढ़ा देता है कि मान लीजिए कोई कुरूप है, आप उसको काफ़ी हीरे जवाहरात जो है सोने वगैरह से ढक दीजिए, सोने का अच्छा सा नेकलेस वगैरह हो या फिर कानों में या फिर सिर पे जो है सोने की उन्होंने सज्जा कर रखी हो, तो यहाँ पर वो कुरूप व्यक्ति भी सुंदर लगने लगता है क्योंकि सोने ने उनकी शोभा बढ़ा दी होती है। तो बृहस्पति का एक जो है साथ, एक जो है संपर्क जो है किसी की भी शोभा बढ़ा देता है और जो है जो कुरूप था, कुरूप की कंडीशन को भी वो मूल्यवान और रूपवान बना देता है। अब हम सांस की बात करते हैं। देखिए जब तक इंसान के अंदर सांस जा रही है, उसके श्वास चल रहे हैं, यानी कि बृहस्पति जब तक चल रहा है तब तक उस इंसान के अंदर जान है, पर जैसे ही इंसान की सांसें चलना बंद हो जाती हैं तो वो जो है मुर्दा घोषित कर दिया जाता है और जला दिया जाता है या दफना दिया जाता है। तो इसी केस में हम ऐसे समझेंगे कि जब तक इंसान के अंदर बृहस्पति का वो जो है सर्कुलेशन है, सांस का सर्कुलेशन है, तब तक इंसान की जो इंसान जीवित है, और जब सांस चलना बंद हो जाती है तो वो मुर्दा ही घोषित किया जाता है। मंदिर के अंदर जो है मूर्तियां वगैरह स्थापित की जाती हैं, वो बुध के रूप होते हैं, और जब इन सबको एक बृहस्पति यानी कि धर्म स्थान ने महत्वता दी ताकि इन मूर्तियों की वैल्यू हो, पर मंदिर के बाहर यही मूर्तियां जो है कौड़ियों के भाव बिकती हैं, इनकी कोई वैल्यू नहीं होती है, ना इनके आगे कोई सिर झुकाता है। सिर झुकाने के लिए लोग धर्म स्थान ही जाते हैं, मंदिर और मस्जिद वगैरह ही जाते हैं जहाँ पर वो अपना सिर झुकाते हैं। तो यही एक इम्पोर्टेंस एक बृहस्पति ने हमेशा जो है बुध को साथ दिया, बुध को सपोर्ट किया, बुध को हमेशा जो है एक वैल्यू दी, पर जो है बुध ने हमेशा ही जो है बृहस्पति के साथ दुश्मनी की है। हमेशा ही एक ये नेचुरल उनकी टेंडेंसी रही है कि ये आपस में जो है बुध जो है हमेशा बृहस्पति के साथ दुश्मनी ही करेगा। अब इनके उपायों की बात कर लेते हैं कि इनका उपाय कैसे किया जाता है, क्योंकि दोनों के दोनों हमेशा कभी ना कभी आपके किसी ना किसी के टेबल में मिलेंगे, चाहे वो वर्षफल की बात हो, चाहे वो लग्न कुंडली की बात हो।
दोनों के दोनों का संबंध अगर आपके टेवे में एक से लेके बारह भावों में बन जाता है, बारह खानों में, किसी भी खाने में बन जाता है, तो उपाय के तौर पे lal kitab में कैसे जो है चमत्कारिक तरीके से उपाय करने की व्याख्या की गई है, इसको हम समझते हैं। देखिए, एक चीज़ और मैं बता दूं आपको, ये एक जनरल सी बात है और सबके साथ ही या फिर आपने देखा ही होगा हमारे रोज़मर्रा जीवन में होती हैं। पहले इसको भी समझ के हम आगे बढ़ते हैं कि एक ये लिंक मैं जोड़ना चाहता हूं कि बृहस्पति और बुध की क्या इंपॉर्टेंस है। कि बुध जो है वो लड़की का रूप है। जब तक वो लड़की अपने बाप के घर में है, बाप का मतलब बृहस्पति के घर में है, तब तक उसकी वैल्यू है, तब तक उसकी जो है पूछ की जाती है, उसको पूछा जाता है, उसके ख्याल रखे जाते हैं। पर जैसे ही वो ब्याह दी जाती है, ससुराल के घर चली जाती है, तो बृहस्पति और बुध का कनेक्शन एक तरीके से कट जाता है, वो कनेक्शन नहीं रहता। अब बृहस्पति तो अकेला रह गया और बुध जो है अपने ससुराल चला गया, यानी कि लड़की जो है ससुराल चली गई। अब बृहस्पति यानी कि बाप, मान लीजिए बाप जो है उसकी वैल्यू जो है ससुराल के घर में क्या होगी, यानी कि अपने लड़की के ससुराल के घर में उस बृहस्पति की क्या होगी, वो आप समझ लीजिए कि बृहस्पति ने तो अपनी बिटिया यानी कि बुध को अपने घर में रखे, लाड प्यार से पाला, उसकी हर एक ख्वाहिश पूरी की, हर एक तरह से उसका ख्याल रखा। पर जैसे ही वो बाप यानी कि बृहस्पति अपनी बेटी के ससुराल में जाता है तो उसकी ना तो वो वैल्यू होती है, ना उसका वो ख्याल होता है। तो इसी तरीके से जब भी बृहस्पति खाना नंबर तीन में, खाना नंबर छः में आएगा, तब ये बुध के घर में आएगा, खाना नंबर सात में आएगा तब ये बुध के प्रभाव वाले घर में आएगा। और जब ये इन घरों में आएगा तब यहाँ पे lal kitab में सिंपली तौर पे उपाय ये कहा गया है कि बुध को नेक करना, यानी कि बुध से संबंधित जो है आपको जैसे कि इसमें दुर्गा पाठ और दुर्गा पूजन के बारे में कहा गया है, ताकि बुध के एक संबंध से जो संबंध हमने बनाना है, दुर्गा पाठ पाठ करके जो है, दुर्गा पूजन करके जो है हमें बुध को नेक कर लेना और बुध से सपोर्ट इसी तरीके से मिल पाएगी बृहस्पति को, क्योंकि यहाँ पर जो है एक कंडीशन बन जाती है शत्रु क्षेत्रीय ग्रह, यानी कि वो बृहस्पति जो अपने शत्रु के घर में आ जाएगा, क्योंकि बुध जो है बृहस्पति से शत्रुता रखता है। यहाँ पर वो शत्रुता का भाव जो है वो तभी निकलेगा जब वो छोटी कन्याओं की सेवा करेगा, दुर्गा पूजन करेगा, तब जो है बृहस्पति जो है इन मंदे प्रभावों से बच सकता है। तो दोस्तों इसके साथ साथ जो है नेक्स्ट वीडियो पोस्ट में फिर हम मिलेंगे। बाकी इस वीडियो पोस्ट के लिए इतना ही था। आई होप आप लोगों को ये वीडियो पोस्ट पसंद आई होगी, आपको इन्फॉर्मेशन मिली होगी। बाकी आपका फीडबैक और सजेशन जो भी होगा मुझे ज़रूर बताइएगा। बाकी नेक्स्ट वीडियो पोस्ट में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए। नमस्कार।